नमस्कार स्वागत आपका निजरूम पोस्ट में मैं हूँ आपके साथ रोशनी से भारती क्रिकेट टीम की जर्सी वैसे तो ब्लू ही है मगर वर्ड कप से ठीक पहले प्रेक्टिस जर्सी का रंग बदल दिया गया अब उसका रंग भगवा हो गया है यही वज़य है कि पश्चे मंगाल की मुक मंत्री ममता बनर जी को टीम इंडिया की ये प्रेक्टिस जर्सी पसंद नहीं आई और उन्होंने क्रिकेट के भगवा करन का आरोप लगाया दरसल पश्चे मंगाल के मुक मंत्री ममता बनर जी ने भारतिय जन्ता पार्टी के नित्रत वाली केंदर सरकार पर भारतिय क्रिकेट टीम सहित देजभर के विविन्ट संस्थानों को भगवा करन करने का प्रेयास करने का शुकरवार को आरोप लगाया है बता दे कि भारती क्रिकेट टीम की अभ्यास जर्सी अब भगवा रंगी हो गई है मद्द कोलकता के पोस्ता बजार में जग्द्राही पूजा की शुरुवात के मौके पर मुखमंत्री मम्ता बनर जी ने आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी ने ना केवल क्रिकेट टीम की जर्सी में बलकि मेट्रो स्टेशनों में भी पेंटिंग में भगवा रंग जोर दिया है उन्होंने इसे लेकर अपनी एसमती व्यक्त करते हुए कहा कि वो पूरे देश को भगवा रंग में रंगने की कोशिस कर रहे हैं हमें अपने भारतीय खिलारियों पर गर्व है और मुझे विश्वास है कि विशिकप में विजेता हुँगे लेकिन वो वहाँ भी भगवा रंग लेकर आये और हमारे लड़के अब भगवा रंग की जर्सी में अभ्यास करते हैं मेट्रो स्टेशनों को भगवा रंग से रंग दिया गया है ये अस्युक्यार है भाजपा पर कटाच करते वे उन्होंने कहा है कि रास्ट देश की जनता का है ना की केवर एक पार्टी की जनता का उनकी टिमपनी पर भाजपा ने थीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है भाजपानेता राहूल सिना ने कहा है कुछ दिनों के बाद वो सवाल कर सकती है कि हमारे रास्ती धवज में भगवा रंग क्यूं है हम ऐसा बयानों पर प्रतिकिया देने में उचित नहीं समझते हैं मतादे की टीम इंडिया की जर्सी को लेकर ममतावनर जी का बयान ऐसे वक्त में आया है जब भारतिय क्रिकेट टीम विशकप के फाइनल में पहुँच चुकी है जिसका मुकाबला 19 नमबार यानी की कल ऑस्टेलिया के साथ एहमदाबाद के नरेंदर बोधी स्टेडियम में हो मैचों में हार से उभरने के बाद लगातार आठ मैच जीत कर फाइनल तक का सफर तैक कर लिया है अगर आपको मारे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कमिट करें शेयर जरू करें अगर आपने मारे शाने को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें